Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI Tuition में। दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान जीके के 20 मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, जो आप सभी के टेक्निकल हेल्पर एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इस वीडियो में कल के डेट में भी पूछे गए क्वेश्चन है तथा अदर जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर लिए गए हैं। तो आप सभी वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही साथ एक बार प्लेलिस्ट को अवश्य चेक करिएगा, क्योंकि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की जो सीरीज है आप सभी को प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, तो जाकर आप सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, रानी पद्मावती के पिता का जो है क्या नाम था? ये क्वेश्चन जो है कल की डेट में पूछा गया था। तो यहाँ पर ऑप्शन है राजा मलखान सिंह, रावल रतन सिंह, गंधर्व सेन या देवपाल। तो रानी पद्मावती के जो पिता का नाम था ये गंधर्व सेन था और इनका इनकी माता का नाम क्या था? चंद्रावती। चंद्रावती इनकी माता का नाम था। तो पिता या माता कोई भी आपके अगले एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो पिता का नाम गंधर्व सेन था और राजा रावल रावल रतन सिंह जो है इनके पति का नाम था। ये भी क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन है, मोहन लाल सुखाड़िया राजस्थान के कितनी बार मुख्यमंत्री रहे? तो ये सबसे ज़्यादा राजस्थान में मुख्यमंत्री पद पर रहे। तो इन्होंने जो है कितनी बार यहाँ पर पद ग्रहण किया? तो इन्होंने जो है टोटल चार बार यहाँ पर पद राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में ग्रहण किया। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर देखिए तीसरा, भारत का एकमात्र लक्ष्मण मंदिर जो है कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन है भरतपुर, अलवर, धौलपुर या करौली। तो ये कहाँ पर है लक्ष्मण मंदिर? ये जो है भरतपुर के अंदर स्थित है। ये ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए चौथा है, जयपुर का अंतिम उनतालीसवें शासक कौन थे? टोटल जो है जयपुर में जो है उनतालीस शासक हुए, तो इसमें अंतिम शासक कौन थे? जगत सिंह, जय सिंह द्वितीय, माधो सिंह प्रथम, सवाई सिंह मान सिंह। तो जगत सिंह जो है ये पहले शासक थे। सवाई मान सिंह जो है ये यहाँ पर उनतालीसवें अंतिम शासक थे। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए पांचवा नंबर, मत्स्य महोत्सव राजस्थान के किस शहर में मनाया जाता है? तो ऑप्शन है जैसलमेर, अजमेर, अलवर, बीकानेर। तो मत्स्य महोत्सव जो होता है ये अलवर में मनाया जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर छठा देखिए, गूलर का लूदान कहाँ स्थित है? गूलर का लूदान जो है कहाँ पर स्थित है? जोधपुर में, जयपुर में, बीकानेर में या भरतपुर में? तो गूलर का लूदान जो है ये जोधपुर में स्थित है। ये ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सातवां है, बीसलपुर बांध राजस्थान के किस जिले में स्थित है? बीसलपुर बांध अजमेर में, झालावाड़ में, टोंक में या अजमेर में? तो बीसलपुर बांध जो है ये टोंक जिले में स्थित है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठवां पूछा गया है, बूंदी जिले में कौन सा बांध स्थित है? मेजाबाद, जाखम बांध, जिगजैग बांध, गांधी सागर बांध। तो बूंदी जिले में जो है कौन सा बांध है? जिगजैग बांध है। करेक्ट आंसर है option number C. Question number देखिए आठवां नौवां देखिए, भील भीड़ भीलवाड़ा जिले को जो है किस नाम से जाना जाता है? राजस्थान का मैनचेस्टर, वस्त्र नगरी, अभ्रक नगरी या उपयुक्त सभी। तो भीलवाड़ा जिले को जो है उपयुक्त सभी के नाम से जानते हैं। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दसवां पूछा गया है, नेहरू गार्डन किस झील में स्थित है? पिछोला झील, राजसमंद, आना सागर या फतेह सागर? तो नेहरू गार्डन जो है फतेह सागर झील में, में स्थित है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए ग्यारह है, सालिम सिंह की हवेली जो है राजस्थान में कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है बांसवाड़ा, गंगानगर, जैसलमेर या अलवर। तो ये कहाँ पर स्थित है? जैसलमेर में स्थित है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर देखिए बारह है, राजस्थान के सबसे निकट कौन सा बंदरगाह है? तो राजस्थान के सबसे निकटतम जो है कौन सा बंदरगाह है? पारादीप, कांडला, मुंबई या चेन्नई? तो राजस्थान के सबसे निकट बंदरगाह है ये कांडला बंदरगाह। बी ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, राजस्थान के किस जिले का सर्वाधिक क्षेत्र कछारी मृदा होता है? तो कछारी मृदा यहाँ पर सबसे ज़्यादा राजस्थान में कहाँ पर होता है? धौलपुर में, पाली जिले में, चूरू जिले में या अलवर में? तो ये होता है धौलपुर में। ये ऑप्शन राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, राजस्थान में कनक सागर बांध किस नदी पर स्थित है? खारी नदी पर, कोठारी नदी पर, मेज नदी पर या बनास नदी पर? तो कनक सागर बांध जो है ये मेज नदी पर स्थित है। सी ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा जिला कौन सा है? दूसरा सबसे बड़ा जिला पूछ रहा है। तो पहला जानते हैं, पहला सबसे बड़ा जिला जो कौन सा है, यह है जैसलमेर। सबसे क्षेत्रफल में नंबर वन है जैसलमेर और नंबर टू पर है आपका बीकानेर। तो करेक्ट आंसर इसका है बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर देखिए सोलह है। सोलह है, जयपुर के बदनाम शासक के रूप में किसे जाना जाता है? तो जयपुर के बदनाम शासक के रूप में किसे जानते हैं? सवाई जगत सिंह द्वितीय, माधव सिंह प्रथम, सवाई श्री मान सिंह, जय सिंह तृतीय। तो ये किसको जानते हैं? सवाई जगत सिंह द्वितीय को जानते हैं बदनाम शासक के रूप में जयपुर के। तो ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर देखिए सत्रह है, राजस्थान की सबसे गहरी झील कौन सी है? ऑप्शन ए ये है नवलखा, नक्की, फलौदी या पुष्कर। तो करेक्ट आंसर है इसका है ऑप्शन नंबर बी, नक्की झील जो है सबसे गहरी झील है और ये जो है किस जिले में है? सिरोही जिले में स्थित है। करेक्ट आंसर है option number B. Question number अट्ठारह है, राजस्थान में नवाबों की नगरी के रूप में विख्यात है। जैसा कि आप सभी जानते हैं उत्तर प्रदेश में नवाबों की नगरी जो है लखनऊ को कहते हैं। तो राजस्थान में नवाबों की नगरी किसे कहते हैं? भरतपुर, सिरोही, अजमेर या टोंक। तो किसको कहते हैं यहाँ पर नवाबों की नगरी? टोंक को कहा जाता है। डी ऑप्शन राइट आंसर है। अगला देखिए उन्नीस, किसने दिल्ली, जयपुर, बन, बनारस, उज्जैन तथा मथुरा में वेधशालाएं यानी कि जंतर मंतर बनवाया था? तो जंतर मंतर जो है किसने बनवाया था? मेजर राजा जयसिंह ने, सवाई जयसिंह ने, जसवंत सिंह सिंह ने या इनमें से कोई नहीं? तो इसको जो है सवाई राजा जयसिंह ने बनवाया था। बी ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बीस है, उदयपुर की पिछोला झील का निर्माण किसने करवाया था? तो पिछोला झील कहाँ पर है? उदयपुर में है। तो इसका निर्माण जो है लक्ष्य सिंह या फिर जिसे लाखा भी कहते हैं, इन्होंने इसका निर्माण करवाया था। बी ऑप्शन राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन देखिए, छप्पन बेसिन किस जिले में है? तो आप सभी इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। छप्पन का बेसिन जो है किस जिले में स्थित है? अलवर में, बांसवाड़ा में, पाली में या भाकर में? तो आप सभी इसका राइट आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। साथ ही साथ और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की जो सीरीज है आप सभी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.